आज ऐसा नुस्खा बताऊंगा भाई साहब अगर आपने इसे यूज कर लिया ना रो जाना यूज करोगे रो जाना आपकी टाइमिंग जो है बहुत जादा हो जाएगी बहुत छोटा सा काम करना आपको बहुत ही सिंपल सा अगर आपने इसको कर लिया ना तो बहुत जादा आपकी टाइमिंग होगी, क्या करना आपको देखो, मार्केट आपको जाना है छोटी-छोटी मचलियां लेकर आनी जो लोग मचलियां खाते हैं, उनके लिए ये नुस्का है, बाकि किसी के लिए नहीं है, आपको घी लेकर आना है सुद्ध गाय का घी और मचलियां लेकर आनी क्या करना है आपको मचलियां लेकर आओ, छोटी-छोटी इतनी बड़ी-बड़ी, उनको साफ करके साफ करने के बाद, उसमें हल्दी में लाने के बाद, अब आप उस जो घी लेकर आए हो, उस घी को कड़ाई में डाल कर गरम करो और उन मचलियों को उसी में डाल दो उनको भून लो भूनने के बाद आप उनको रख सकते हो अपने फ्रीज में स्टोर करके रख सकते हो भूनने के बाद आप उनमेंसे कम से कम 200-200 ग्राम 300 ग्राम आप उनको खा लो आज जैसे आप आज आपको संबोग करना है और आपको ट्राई करना मतलब आप संबोग करके ट्राई करना चाहतेगी वास्तब में इससे लाब होता है या नहीं होता है आपकी टाइमिंग एक मिनिट होगी अगर पांच मिनिट ना हो जाए तो मुझसे से बात करना करना क्या है आपको देखो जो मशलियां आपने बनाई है भूनी है उन मशलियों वो आप रात की समय साम की समय आपने तैयार किया उनको 200-200 ग्राम 300 ग्राम खा लिया खाने के बाद आप एक से आदा घंटे बाद लगबग आप संभूख करने जाएंगे तिक संभूख करने जाएंगे आदा घंटे बाद जैसे ही आप मतलब आप देखेंगे आप आप इमेजन करेंगे कि यार मतलब पहले तो मेरी एक मिनट भी टाइमिंग नहीं थी और आज म तो उपाय है ना बहुत ही तुच्छ सा है सिंपल सा है चोटा सा है आप इन चीजों को मसलियों को लगातार भी आप खा सकते हो रोज आना भी आप खा सकते हो इनसे कोई नुकसान होने वाला है नहीं एक बार यूज़ करके जरूर देखना इससे लाब हदसत प्रतिसत होगा लिख कर ले लो इस बात को 300 ग्राम मसलियां खा ले ना फिर संबोग करना कम से कम 5-6 मिनट अगर टाइमिंग ना हो जाए तो मुझसे बात मत करना जाओ ठीक है लेकिन करके देख ले ना उसके बाद मुझे कमेंट करना उससे पहरे नहीं नहीं तो फितूर भड़ा पढ़ा कि यारे कुछ नहीं होगा कुछ नहीं होगा कुछ नहीं होगा होता बहुत कुछ है बस कर नहीं पाते आप लोग कर नहीं पाते तो हम से कहते हो कि यारे कुछ नहीं होता करोगे तब तो कुछ होगा ऐसे थोड़ी नहीं हो जाएगा है या मैं बना के थोड़ी नहीं दे द